दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RNS Education News में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे आरपीएससी की वैकेंसी की जानकारी के बारे में। अपकमिंग वैकेंसी यानी कि आने वाली वैकेंसी कौन सी रहेंगी आरपीएससी की और कब तक ये वैकेंसी आने वाली हैं। तो दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ पर। तो दोस्तों, वीडियो में शुरू होने से पहले अगर अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो के ठीक नीचे आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ रेड कलर का एक बटन दिखाई देगा, उसे आपको प्रेस कर देना है। साथ ही बेल आइकन यानी घंटे के निशान को भी दबा दें, जिससे कोई भी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों आरपीएससी की हो जाओ तैयार, सात भर्तियाँ कर रही हैं आपका इंतज़ार। यानी कि दोस्तों आरपीएससी की अपकमिंग आने वाली सात भर्ती आप सभी का इंतज़ार कर रही हैं। क्या कुछ योग्यताएँ रहने वाली हैं, कौन से पदों के लिए वैकेंसी आने वाली है। तो दोस्तों सात वैकेंसी टोटल यहाँ पर आउट होनी है आरपीएससी की ओर से, और आयोग जारी करेगा सात नई परि-, भर्ती परीक्षाओं के विज्ञापन। दोस्तों ये लेटेस्ट न्यूज़ है आज के दैनिक नवज्योति समाचार पत्र की अजमेर संस्करण की, देख सकते हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग जल्द ही सात नई भर्ती परीक्षाओं के विज्ञापन जारी करेगा। ठीक है, आयोग को निर्वाचन विभाग से परीक्षाओं के आयोजन की अनुमति मिल गई है। यानी कि आयोग आरपीएससी को निर्वाचन विभाग यानी कि भारत निर्वाचन आयोग से विज्ञापन जारी करने की अनुमति मिल गई है और अब आयोग सात नई भर्तियों का विज्ञापन जारी करेगा। आरपीएससी को अक्टूबर में विभिन्न महकमों से प्राप्त पदों की संख्या के अनुसार भर्ती परीक्षा का विज्ञापन जारी करना था, लेकिन तब तक आचार संहिता लागू हो गई थी, इसलिए आयोग ने निर्वाचन विभाग को पत्र लिखा लिखकर विज्ञापन जारी करने की अनुमति मांगी थी। यानी दोस्तों अक्टूबर में ये वैकेंसी आने वाली थी, लेकिन दोस्तों आचार संहिता लगने के कारण आरपीएससी का विज्ञापन जारी नहीं कर पाया। लेकिन उसके बाद आरपीएससी ने यहाँ पर लेटर लिखा निर्वाचन विभाग को और वहाँ से परमिशन ली है। अब आयोग को अनुमति पत्र मिल गया है। दोस्तों यहाँ पर परमिशन मिल चुकी है आयोग को कि आप वैकेंसी निकाल सकते हैं। संभवतः आयोग सोमवार को भर्ती परीक्षाओं के विज्ञापन जारी कर देगा। तो दोस्तों मंडे को यानी सोमवार को यहाँ पर भर्ती निकाल देगा आरपीएससी। एक दो दिन के अंदर, सोमवार से लेके दो तीन दिन के अंदर सारी वैकेंसियों के विज्ञापन जारी कर सकता है या एक साथ सारी वैकेंसियों के विज्ञापन भी जारी कर सकता है। तो दोस्तों जो वैकेंसी आने वाली है उसमें आपको बता दें कि मेडिकल कॉलेज में सहायक आचार्य, जनसंपर्क अधिकारी, कृषि अधिकारी सहित अन्य विभागों के पद भी शामिल हैं। तो दोस्तों जो वैकेंसी आनी थी तो जिसमें अकाउंटेंट की वैकेंसी भी है वो भी आ सकती है। इसके अलावा जो पशुपालन अधिकारी की वैकेंसी भी आने वाली है, साढ़े नौ सौ पदों के लिए वैकेंसी पाँच साल से नहीं हो पाई, तो वो भी वैकेंसी आने वाली है। तो तमाम सात आठ वैकेंसी आने वाली है आरपीएससी की, तो सोमवार को पता चल पाएगा। और दोस्तों किसी कारणवश से अगर सोमवार को यहाँ पर विज्ञापन जारी नहीं होता है तो दोस्तों इतना पक्का समझ लें कि जैसे ही चुनाव खत्म होंगे, यानी कि 11 दिसंबर की दो मतगणना है, उसके बाद निश्चित तौर पर आरपीएससी की सात वैकेंसियाँ या उससे ज़्यादा वैकेंसी को विज्ञापन जारी होंगे, तो आप बिल्कुल तैयार रहिए। आरपीएससी को अनुमति मिल चुकी है निर्वाचन विभाग की चुनाव से पहले अगर वो विज्ञापन जारी करता है तो बहुत अच्छी बात होती है, खुशी की बात है। लेकिन किसी कारणवश से अगर यहाँ पर थोड़ा सा डाउट होता है, संशय पैदा होता है, तो वो विज्ञापन निश्चित तौर पर चुनाव के बाद ही जारी होंगे। लेकिन यहाँ पर सात वैकेंसियाँ आपका इंतज़ार कर रही हैं, तो दोस्तों तैयारी करते रहें। जिन वैकेंसियों का यहाँ पर नोटिफिकेशन आने वाला है उनकी जानकारी आपको तुरंत सबसे पहले आपके अपने यूट्यूब चैनल पर दी जाएगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और जी हाँ दोस्तों, सात दिसंबर को मतदान अवश्य करें, आपके अपने चैनल की आप सबसे अपील। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।